नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिंटू कुमार और मैं इस समय कुलकुंड जो है उसकी पहाड़ियों में इस समय मौजूद हूं। प्रशासन के द्वारा समय समय पर अवैध खनन को लेकर अभियान चलाए जाते हैं। कितने ये अभियान सही है और कितने गलत हैं ये मैं आपको बताना चाहूँगा। मैं इस समय जहां पर अवैध खनन हो रहा है इस पहाड़ी में इस समय मैं पहुंच चुका हूं, जहां पर आप देख सकते हैं मेरे पीछे बहुत ही जो पहाड़ी है उसको पूरी को खुर्द-बुर्द कर दिया है इन्होंने। लेकिन प्रशासन है या अवैध खनन की जो टीम है या फिर पुलिस प्रशासन है, इस और कोई ध्यान नहीं है। जिस तरीके से फिलहाल मौके पर यहाँ पर पत्थर भी खोदे हुए हैं, ट्रैक्टर ट्रॉली भी वहाँ मौजूद हैं और काफ़ी संख्या में ग्रामीण है। हमारी टीम यहाँ ग्राउंड जीरो से ये रिपोर्टिंग कर रही है, अपने जान को खतरे में डालकर इस तरीके से यहाँ इन जो खदान है यहाँ पर ये पहुंची। अब देखते हैं प्रशासन इस पर कब तक कार्रवाई करेगा। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये जो अवैध खनन माफिया है वो देखो किस तरीके से ये रास्ते वगैरह इन्होंने बना रखे हैं और कितनी रिस्क लेकर ये पहाड़ियों में पहुंचते हैं अपने ट्रैक्टरों को लेकर, और यहाँ से खनन करके और वो पत्थरों से भरकर ट्रॉली और किस तरीके से उतारते। कई बार इनके साथ हादसे भी यहाँ हो चुके हैं, कई बार इन्होंने अपनी जान भी गंवानी पड़ी है। प्रशासन के दावे कितने सही हैं कितने खोखले हैं ये आप देख सकते हैं। जहाँ पर अवैध खनन हो रहा है वहाँ की हमने स्थिति आपको दिखाई है। पूरे पहाड़ों को इस समय खोद दिया है इन्होंने। और एक ट्रैक्टर और है जिससे जो ट्रैक्टर चालक है उससे भी हम बात करने का प्रयास करते हैं। काफी रिस्क के बाद हम यहाँ तक पहुंचे हैं इन पहाड़ियों में चढ़कर। क्या नाम है आपका?
कालो राम।
नहीं, यहाँ क्यों आए हैं आप पहाड़ी में?
पत्थर भरने के लिए।
कितने समय से कर रहे हैं पत्थर का काम?
यह कौन महीना डेढ़ महीना से।
कितने ट्रैक कितने ट्रैक्टर ट्रॉली भर लेते हैं एक दिन में?
एक दो ट्रैक्टर।
पूरे दिन में कितने रुपए का एक ट्रैक्टर डालते हैं आप? तो आप देख सकते हैं इस तरीके की काफी जो खदान है यहाँ पर पत्थरों के निकालने की, कम से कम एक दर्जन से अधिक जगह पर इस तरीके से पत्थर पहाड़ियों में खोदे जा रहे हैं। इस समय हम कुलकुंड की जो पहाड़ियां हैं यहाँ पर मौजूद हैं और हम काफी ऊंचाई पर इस समय मौजूद हैं। आप देख सकते हैं जो पहाड़ियां हैं उस पर समतल करके और रास्ते बना रखे हैं। मैं दिखाना चाहूंगा, अपने कैमरामैन से कहना चाहूंगा कि एक ये रास्ता इधर से है जो अवैध खनन के लिए ट्रैक्टर वगैरह जाते हैं, और एक आप देख सकते हैं ये इधर जो ये रास्ता है ये भी अवैध खनन के लिए इन्होंने किस तरह से जेसीबी से ये सुरंग सी बना रखी है इन्होंने। अगर यहाँ पर कोई हादसा हो जाए तो उसके लिए जिम्मेदार कौन है। और एक और दिखाना चाहूंगा, इधर ये जो रास्ता आप देख सकते हैं, इस रास्ते के द्वारा भी ट्रैक्टर यहाँ अवैध खनन के लिए पहाड़ियों में पत्थरों के लिए यहाँ जाते हैं। काफी रिस्की मामला है ये। आखिरकार प्रशासन इस पर कब तक कार्रवाई करेगा? पहाड़ियों में चढ़ते चढ़ते हमको काफी मेहनत करनी पड़ी और शायद पसीने भी हमारे आ गए हैं और आखिर में हम थक गए और थक कर हम बैठ गए। अभी हम जहाँ पर दूसरी जगह अवैध खनन जहाँ हो रहा है, जहाँ पत्थर निकाले जा रहे हैं, वहाँ पर हम मौजूद हैं और लगभग इस समय दोपहर के बारह बज रहे हैं, क्योंकि जो सुबह सुबह है वो पत्थर निकालने का काम किया जा रहा है। हालांकि मजदूर हैं वो सामने आप देख सकते हैं, कैमरामैन दिखा एक बार, वो सामने जहाँ पत्थर इस समय निकाले जा रहे हैं और ये दूसरी खान है जहाँ हम पहुँचे हैं। ऐसी अभी आठ और दस, आठ से दस खाने और ऐसी बताई जा रही हैं जहाँ पर पत्थर निकाला जा रहा है। ये कैमरामैन से कहूँगा कि ये दिखाई इधर सामने से किस तरीके से पूरे पहाड़ों को खोद रखा है। और अब समझने की बात है कि आखिरकार प्रशासन कब तक इस अवैध खनन पर कार्रवाई करेगा, क्योंकि काफ़ी रिस्क के बाद हम इन पहाड़ों में पहुँचे हैं। हमने एक ट्रैक्टर चालक से भी बात की और जो अवैध खनन कर रहे हैं उनसे भी बात की, किस तरीके से हम अपनी जान जोखिम डालकर इन पहाड़ियों में पहुँच रहे हैं और आप तक ये खबरें हम पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं और प्रशासन को भी दिखाना चाह रहे हैं कि किस तरीके से अरावली की जो पहाड़ियाँ उन पर उनके उनको किस तरीके से खोद रखा है इन खनन माफियाओं ने। जहाँ पर अवैध खनन हो रहा है वहाँ वहाँ हम पहुँचे हैं। वहाँ अभी एक और स्थान है जहाँ महल है राजा का, जहाँ पुराना जो नारायणपुर बसा हुआ था, चंपावती शहर के नाम से ये जाना जाता था, वो महल आप देख सकते हैं, वो ये महल है और उस महल के पास में ही ये अवैध खनन हो रहा है। पत्थर पत्थर यहाँ से निकाले जा रहे हैं और ग्रामीणों का भी इस तरीके से ऑब्जेक्शन है इसका कि अगर आपको पत्थर निकालने हैं तो आप साइड से निकालिए। तो पुरानी चीजें हैं, जो महल है, राजा का महल है, जो चंपावती शहर के समय का ये जो महल है, उस पर भी ये पत्थर गिरते हैं, जिससे कि ये क्षीण क्षीण अवस्था में है। आज भी यहाँ नारायणपुर के अवशेष मिलते हैं। यहीं से चंपावती शहर के बाद में नारायणपुर गांव बसा था। तो ये भी एक पहल है यहाँ के लोगों की कि अवैध खनन को रोका जाए प्रशासन की ओर से और इन पर कार्रवाई की जाए, ताकि ये जो पुरानी जो चीज़ें हैं, महल है और यहाँ पर जो मंदिर है, उनको बचाया जा सके। कैमरामैन मुरई लाल मीणा के साथ मैं बिंटू कुमार, देखते रहिए BINTU ki Nazar.